तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले एक water pump. तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे छोटा वाला dc motor और हमने एक पीवीसी पाइप को शीट बना के यहाँ पर कुछ इस तरीके से एक पीस को काट चुके हैं। इसे हम लेंगे। हम यहाँ पर मोटर के ऊपर इसे कुछ इस तरीके से लगा देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो, हमें इसे कुछ इस तरीके से यहाँ पर फिक्स करना होगा। अब हम उससे भी एक छोटा सर्कल बनाएँगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे पीसेस को लेकर इस सर्कल के ऊपर चिपका देंगे कुछ प्रोपेलर के जैसा। यहाँ पर आप देख सकते हो, हमने कुछ इसे इस तरीके से चिपकाए हैं। तो अब हम यहाँ पर मोटर लेंगे और उसके चारों तरफ़ यहाँ पर इस तरीके का पीस को हम लगा देंगे और चिपकाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें चिपकाना होगा। तो उसके बाद हम एक पेन लेंगे और इस शीट के ऊपर यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगाएँगे और उसमें एक छेद कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हो हमने इसे कुछ इस तरीके से लगाया है और इसमें एक छेद भी किया है। अब हम इस छेद के जगह पर पेन को लगाएँगे। उससे पहले हम इसके अंदर प्रोपेलर को डाल देंगे कुछ इस तरीके से। तो हमें पेन को यहाँ पर मजबूती से चिपकाना होगा बढ़िया तरीके से। तो अब हम मोटर के ऊपर यहाँ पर कुछ इस तरीके से ढक्कन लगाएँगे और क्लोज़ कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमें कुछ इस तरीके से करना होगा। तो अब हमारा जो water pump है बनकर तैयार हो चुका है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इसका टेस्टिंग करेंगे हम। तो मैं इसे चलाने के लिए 3.7 वोल्ट का बैटरी यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो इसका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है और बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए Mr.P Electric को सब्सक्राइब करो।